Mausam अब सुबह और शाम को छोड़कर बदलने लगा है। दिन में तेज धूप निकलती है, जिससे लोग बचते नजर आते हैं। राजधानी दिल्ली में रविवार सुबह सात बजे न्यूनतम तापमान सोलह डिग्री रहा, जो सामान्य से आठ डिग्री ज्यादा है। तो वहीं मैदानी इलाकों में एक बार फिर तापमान में बढ़त देखने को मिल रही है। और बात की जाए पहाड़ी इलाकों की, तो हल्की से मध्यम बारिश और बर्फबारी के आसार बने हुए हैं। आइए बताते हैं आपको देश भर में mausam ka haal कैसा बना हुआ है। सबसे पहले बात की जाए देश की राजधानी दिल्ली की, तो दिल्ली और इसके आसपास के इलाकों में एक बार फिर गर्मी बढ़ने के संकेत मिलने लगे हैं। भारत Mausam विभाग यानी I am D के मुताबिक दिल्ली में आज सुबह सात बजे न्यूनतम तापमान सोलह डिग्री रहा, जो सामान्य से आठ डिग्री ज्यादा है। रविवार को अधिकतम तापमान इकतीस डिग्री सेल्सियस रहने के आसार हैं। आज दिन में छह से बारह किलोमीटर की रफ्तार से हवा चलने का भी पूर्वानुमान है। एक दिन पहले यानी पच्चीस फरवरी को दिल्ली में अधिकतम तापमान इकतीस डिग्री सेल्सियस रहा था। शनिवार से ही दिल्ली में वायु प्रदूषण में फिर से बढ़ोतरी के संकेत मिले हैं। इस बार फरवरी में रिकॉर्ड तोड़ गर्मी देखी जा रही है। बीस फरवरी को सत्रह साल का रिकॉर्ड तोड़ते हुए अधिकतम तापमान तैंतीस पॉइंट छह डिग्री सेल्सियस रहा। पिछले दो सालों में तीन दिन के दौरान तापमान में आंशिक गिरावट देखने को मिली, लेकिन आज से इसमें फिर से इजाफा होने के आसार हैं। तो वहीं गर्मी में पच्चीस फरवरी से एक बार फिर पश्चिमी विक्षोभ सक्रिय हो गया है। अगर ये सिलसिला जारी रहा तो तापमान में बढ़ोतरी देखने को मिलेगी। ये पश्चिमी विक्षोभ सत्ताईस फरवरी तक रहेगा। इसके बाद अट्ठाईस फरवरी से एक और ताजा पश्चिमी विक्षोभ एक्टिव होगा, जिसका असर पश्चिमी हिमालय क्षेत्रों पर अट्ठाईस फरवरी से दो मार्च के बीच दिखने वाला है। I am D के अनुसार फरवरी के महीने में मजबूत वेस्टर्न डिस्टर्बेंस देखने को मिलते हैं, जिनसे बारिश भी होती है और तापमान भी अधिक नहीं बढ़ता। लेकिन इस बार ऐसा नहीं हुआ। मजबूत की जगह कमजोर पश्चिमी विक्षोभ एक्टिव हैं और यही वजह है कि तेजी से तापमान बढ़ोतरी जारी है। इतना ही नहीं, फरवरी में ही अप्रैल जैसी गर्मी का लोगों को एहसास हो रहा है। इसके अलावा दिल्ली एन सी आर में हवा की गति में कमी के चलते प्रदूषण में भी इजाफा हो रहा है। तो वहीं उत्तर प्रदेश के मौसम की बात करें तो राजधानी लखनऊ में न्यूनतम तापमान सोलह डिग्री सेल्सियस और अधिकतम तापमान इकतीस डिग्री सेल्सियस दर्ज हो सकता है। इसके अलावा आसमान साफ रहेगा। यहाँ अगले पाँच दिन तक ऐसा ही मौसम रहने की उम्मीद है। दिल्ली से सटे गाजियाबाद की बात करें तो यहाँ का न्यूनतम तापमान पंद्रह डिग्री सेल्सियस और अधिकतम तापमान उनतीस डिग्री सेल्सियस दर्ज हो सकता है। जम्मू में हल्की से मध्यम या फिर छिटपुट बारिश और बर्फबारी होने की संभावना है। इसके साथ ही सत्ताईस फरवरी तक कश्मीर, लद्दाख, बाल्टिस्तान और मुजफ्फराबाद, हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड में भी बारिश और बर्फबारी होने की संभावना है। अभी के लिए फिलहाल इतना ही। खबरों में बने रहने के लिए देखते रहिए OneIndia Hindi.